Hello friends, कैसे आप सब? फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है salwar me belt कैसे लगाते हैं और salwar me plates किस तरह से डालते हैं। और ऐसा तरीका बताने वाली हूँ आपको कि अगर आपने ये तरीका समझ लिया, एक बार आपने माइंड में बिठा लिया ये तरीका, तो कभी भी आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आने वाली है अपनी salwar me belt को ज्वाइन करते वक्त। कभी भी आपकी बेल्ट जो है छोटी बड़ी नहीं होगी, आपको plates उधेड़नी नहीं पड़ेंगी, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन video को पूरा देखिए। और यहाँ पे जो मेरे सूट की हिप है वो है बाईस इंच और यहाँ पे मैंने इसको छब्बीस इंच कटिंग किया हुआ है, क्योंकि हमने अपनी हिप से तीन इंच एक्स्ट्रा अपनी बेल्ट को लेना होता है, ठीक है फ्रेंड्स। या फिर चार इंच रख लीजिए अगर बड़ा साइज़ है आपका ज़्यादा ही, ठीक है, हिप का। और यहाँ पे मैंने एक इंच उसको एक्स्ट्रा दिया हुआ है क्योंकि आधा आधा इंच हमारा यहाँ पे इस तरह से सिलाई में जाता है। और चौड़ाई में हमने इसको छब्बीस इंच कटिंग किया है और लंबाई में मैंने इसको आठ इंच लिया है और इस तरफ, और यहाँ पे हमें आधा इंच का निशान लगाना है और नीचे से यहाँ पे दो इंच का मार्जिन हमें छोड़ते हुए नीचे कपड़ा हमारे पास जो बचा है साढ़े पाँच इंच है और पाँच इंच हमें अपनी बेल्ट रेडी करनी होती है, आधा इंच नीचे सिलाई में चला जाएगा। और सबसे पहले हम अपनी बेल्ट की बैक साइड में सिलाई लगाएंगे। अगर आपके पास ये कपड़ा ओपन नहीं है दोनों तरफ से तो एक छोटी सी सिलाई लगा लीजिए पिछली तरफ, या फिर छोटा सा कट लगा लीजिए ताकि आपको पता चलता रहे। और दोनों साइड से अगर ओपन है तो इस तरह से सिलाई लगाइए, ठीक है। और इस कपड़े को एक साइड दबाते हुए यहाँ पे हमने अपने दबाव की सिलाई डालनी है और ये ज़रूर डालनी होती है आपने, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप इंटरलॉक कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हो इसको। और ये देखिए यहाँ पे मैंने दबाव की सिलाई लगा दी है। अब इस पूरे कपड़े को हमने ये देखिए दूसरी साइड कर लेना है, यानी कि दूसरी तरफ हमें सिलाई लगानी है। और यहाँ पे हमने यहाँ तक ही सिलाई लगानी है जहाँ तक निशान है। और इसको दो या तीन बार पक्का कर लीजिए यहाँ पे। और इस कपड़े को उठाते हुए यहाँ पे आपने अपनी सिलाई को पक्का करना है और ये एक सिलाई लगा देनी है इस तरह से। यहाँ पे आप आधा या पौने इंच का मार्जिन छोड़ सकते हो अपनी सिलाई लगाते वक्त, क्योंकि हमें इसको दबाना होता है इन सिलाइयों को। ये देखिए इस तरह से हम इस सिलाई को बीच में से खोलेंगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है हमें। ये देखिए पूरा कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड किया आपने और इस तरह से अपने इस कपड़े पे सिलाई आपने लगा देनी है। दूसरी तरफ भी इसी तरह से फोल्ड करते हुए आपने सिलाई लगानी है पूरी बेल्ट में, देखिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपने ये तरीका समझ लिया तो कभी भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है फ्रेंड्स। इसलिए video को पूरा देखिए। और यहाँ पे हम अपना नाड़ा इंसर्ट कर सकते हैं।
जो भी आप अपनी लैंग्वेज में बोलते हो। और देखिए इसको आधा इंच जितना हमने सिलाई लगाई है उसको थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए आधा इंच इसको अंदर की तरफ रखना है कपड़े को और पूरी बेल्ट में आपने सिलाई लगा देनी है अच्छी तरह से। ठीक है फ्रेंड्स, और याद रखिए इस कपड़े को अच्छी तरह से आपने बैठाते हुए सिलाई लगानी है, आपके इसमें कोई भी किसी तरह का झोल नहीं आना चाहिए। ये देखिए पूरी फिनिशिंग के साथ आपने ये सिलाई लगानी है फ्रेंड्स। और इसको यहाँ से डबल कर दीजिए। ये देखिए अब इसको निकालिए। ये देखिए ये हमारी बेल्ट बन के रेडी है। एक्स्ट्रा धागों को आप काट सकते हो। और अब हमने ये देखिए ये हमने सलवार रेडी कर, कर ली है, यानी कि इसको जड़ लिया है पूरी सलवार को। और ये दोनों हमारे आसन है, आगे वाला और पीछे वाला। अब आपने क्या करना है, एक आसन उठाना है, कोई भी उठा लीजिए। यहाँ पे हमने निशान लगाने हैं, यहाँ पे हम ढाई इंच का दोनों तरफ मार्जिन छोड़ते हुए निशान लगाएंगे, यानी कि जो हमारी सेंटर की सिलाई है उसके दोनों तरफ हमने ढाई ढाई इंच पे मार्क करना है। और इस तरह से छोटी सी plates डालनी है, यानी कि सवा एक इंच की हमारी प्लेट डलेगी। सवा एक इंच कपड़ा अंदर की तरफ जाएगा और सवा एक इंच बाहर की तरफ। और यहाँ पे बड़ा बखा करके अपनी सिलाई को लगा लीजिए। ये देखिए दूसरी तरफ भी हमने इसी तरह से प्लेट डाल लेनी है और इसको निकाल दीजिए। और इस प्लेट को हम क्यों डालते हैं, क्योंकि हमें बैठने उठने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है इस तरह से। और ये प्लेट हमारी बनके रेडी है। अब हमने अपनी बेल्ट को उठाना है, दोनों सिलाइयाँ मिलाते हुए आगे वाली और पीछे वाली। अगर सिलाई पीछे नहीं है तो कट लगा लीजिए अपने सेंटर में। और यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने नौ इंच पे मार्क करना है, यानी कि पीछे हमने चार इंच का कपड़ा छोड़ना है और आगे से इसको नौ इंच पे मार्क कर देना है अपनी बेल्ट को। याद रखिए ये हमारा आगे वाली साइड है। और अब हमें अपनी सलवार जहाँ पे हमने plates डाली थी पीछे वाली, ये पीछे वाली जो plates हैं पीछे वाली सिलाई को उससे मिलाते हुए, देखिए ये आगे वाला हिस्सा है, बार बार बता रही हूँ आपको, पीछे की सिलाई पीछे वाली plates से मिलाते हुए यहाँ पे देखिए आपने इस तरह से सीधे से सीधा मिलाना है। अंदर की तरफ आपके दोनों कपड़े सीधे होने चाहिए। और इस तरह से इस निशान पे पकड़ के यहाँ पे हमें कट लगा देना है पीछे वाली साइड। ठीक है, यही तरीका समझने वाला है, यही चीज़ समझने वाली है। दूसरी तरफ इसी कट को घुमाते हुए यहाँ पे दूसरी तरफ भी हमने कट लगा देना है यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए, और ये दोनों तरफ हमारे कट लग चुके हैं और ये पीछे की साइड है, इतना याद रख लीजिए बस।
और अब आगे की साइड हम आते हैं। ये देखिए, ये हमारा आगे का आसन है और यहाँ पे हम डेढ़ डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे, यानी कि डेढ़ इंच तक ही हमें अपने दोनों तरफ plates डालनी है। और अब हम अपने जो पार्ट्स हैं, पल्ले हैं हमारी सलवार के, उसके सेंटर में हमें दोनों तरफ कट लगाना है, एक साइड इस तरह, दूसरे पार्ट्स में भी हम इसी तरह से कट लगाएंगे। यहाँ पे हम अपनी सलवार की क्रीज बनाते हैं जब हम अपनी मोरी को ऊपर तक प्रेस करते हैं। और ये देखिए पीछे वाली साइड से हमने plates डालनी शुरू करनी है। सबसे पहले एक तरफ डालिए और जितना भी आपके पास, ये देखिए एक एक इंच पे हमने अपने एक इंच पे ही हमने अपने plates डालने हैं, क्योंकि हमारे पास ये कमर्स का कपड़ा है। और अगर आपके, आप फुल हैवी सलवार बना रहे हो तो दो दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ के, यानी कि तीन तीन इंच की प्लेट भी आप डाल सकते हो। यहाँ पे नॉर्मल सलवार है ये, और मैंने इसको इस तरह से हाफ इंच का ही गैप दिया है अपनी plates में। और ये देखिए इसी तरह से हम अपनी plates डालते चले आएंगे। और ये हमारा पल्लों का सेंटर आने वाला है, उसके पीछे तक ही अपनी प्लेट को डालिए। यहाँ पे हम इसको पकड़ के क्रीज बना, बनाएंगे। यहाँ से हमारी सलवार की क्रीज बनती है प्रेस की, ठीक है फ्रेंड्स। और इसी तरह से हमने अपनी plates डालते जाना है अच्छे से। अगर आपने एक बार ये तरीका समझ लिया तो माशा अल्लाह कभी भी आपको कोई भी किसी भी तरह की गलती नहीं हो सकती है आपसे। और ये देखिए ये वो निशान आ गया जहाँ पे हमने मार्क किया था डेढ़ इंच पे, और इस यहाँ तक ही हमें अपनी प्लेट डालनी है। ये देखिए plates हमारी डल चुकी हैं। इसी तरह से दूसरी तरफ से कपड़ा दूसरी तरफ रखना है और अपनी प्लेट डालनी है, यानी, यानी कि ये गैप हमारा जो आएगा वो दोनों साइड से इक्वल आएगा। और यहाँ पर भी हम इसी तरह से plates को उठा उठा के पूरे salwar me डाल लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपके पास ये फुल घेर वाली सलवार है तभी भी इतना ही मार्जिन होगा। अगर ज़्यादा ही हैवी size की सलवार है तो आप पाँच इंच का पीछे मार्जिन छोड़ सकते हो, जहाँ पे मैंने चार इंच पे छोड़ा है, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए ये हमारे वो सेंटर का कट आ गया पार्ट्स का, यानी कि जो plates हमें डालनी है वो नौ इंच के अंदर अंदर ही डालनी है। इससे एक तो आपकी सलवार जो है कभी भी नहीं घूमेगी, आपकी मोहरी घूमती है ना, अगर घूमती है तो ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है अगर इसी तरह से लगाओगे अपने plates को। अब यहाँ पे हम plates काउंट कर लेते हैं कि दोनों तरफ इक्वल है, और ये दोनों साइड से हमारी जो plates हैं वो इक्वल हैं फ्रेंड्स। अब अपनी हमें बेल्ट को उठाना है और आगे की साइड से आगे की साइड पकड़ के पीछे वाली साइड से पीछे वाली सिलाई से हमें इसको मिलाना है, देखना है कि हमारी पूरी बेल्ट है या नहीं। और ये देखिए फ्रेंड्स सिलाई से सिलाई मिल रही है। दूसरी साइड भी इसको चेक कर लीजिए कि दूसरी साइड भी इक्वल है या नहीं, और मैं कर चुकी हूँ चेक। अब अंदर की तरफ यानी कि सीधी साइड से सीधी साइड को ज्वाइंट करते हुए आपने अपनी बेल्ट और सलवार के ऊपर आधा इंच की सिलाई लगानी है फ्रेंड्स। देखिए मैं नज़दीक से दिखाती हूँ आपको। और इसमें आपके plates जो हैं वो आपके मुड़ने नहीं चाहिए, ध्यान से आपने यहाँ पे सिलाई लगानी है धीरे धीरे करके। ये देखिए आधा इंच का मार्जिन देते हुए मैं अपनी पूरी सिलाई को लगा लूँगी। पीछे की सिलाई आपके पीछे बेल्ट की सिलाई से मिलनी चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पूरा पूरा मार्जिन आया है। और अगर आपको यहाँ पे दिक्कत हो रही हो सिलाई लगाते वक्त, यानी कि पूरी सिलाई को घुमाते वक्त दिक्कत आ रही हो, तो इसको निकालिए और दूसरी साइड से अपनी सिलाई को लगा लीजिए। ठीक है, यहाँ पे पीछे से हम अपनी सिलाई को रखेंगे और इस तरह से हम अपनी दूसरी तरफ भी अपनी जो है बेल्ट को ज्वाइंट कर देंगे सलवार के साथ। ये देखिए फ्रेंड्स, अपनी plates आपने ध्यान से अपने कपड़े को सेट करते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देनी है पूरी बेल्ट में, और जहाँ पे सिलाई छोड़ी थी उसके ऊपर ही सिलाई को लगा देना है। और इस तरह से अगर आप अपनी बेल्ट को ज्वाइंट करोगे फ्रेंड्स, कभी भी आपको कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये हमारे plates जो है बनके रेडी है, बीच वाला गैप आया है और एक चीज़ रह गई है हमें इसमें जो ऊपर की साइड हम सिलाई लगाते हैं दबाव वाली। ये देखिए ये दोनों गैप इक्वल हैं। इसके दबाव की जब हम सिलाई लगाएंगे तो ये जो कपड़ा है वो पूरा ऊपर हमारा बेल्ट की तरफ इसका जो फेस है होना चाहिए, यानी कि पूरा कपड़ा ऊपर की तरफ हमें लगा के यहाँ पे दबाव की सिलाई लगानी है। और ये बिल्कुल पास-पास आपने लगा देनी है, एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए पूरी सलवार में इस सिलाई को लगा लीजिए। इस तरह से आपके जो plates है वो बैठ जाएंगे, उठे उठे नहीं रहेंगे। ये देखिए ये सिलाई मैंने लगा ली है दोस्तों। और एक्स्ट्रा धागों को काट दीजिए जो भी आपको धागे दिख रहे हैं सलवार में। और ये देखिए पूरी फिनिशिंग दे दीजिए अपनी सलवार को। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारे जो ये सिलाई है, ये देखिए यहाँ से हम अपना नाड़ा इंसर्ट कर सकते हैं। अपने धागों को पहले ही रिमूव कर लीजिएगा आप। और इस तरह से हमारा ये जो गैप है दोनों साइड से इक्वल है। और अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए, I hope ये तरीका आपको अच्छा लगा होगा, आप इसको ज़रूर ट्राई करोगे। अगर आप इस तरीका ट्राई करते हो तो मेरी गारंटी है कि आप कभी भी अपनी plates को या फिर बेल्ट को अटैच करने में कभी भी कोई गलती नहीं कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो please video को like कीजिए, share कीजिए, चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन के बटन पे ज़रूर प्रेस कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई भी इस चीज़ को समझने में दिक्कत आए तो आप बेझिझक हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, बाकायदा मैं आपके हर कमेंट का जवाब दूंगी। आपको कोई भी आपको दिक्कत हो आप हमसे पूछ सकते हो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Thanks for watching and keep supporting guys.